हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है MS setting display and MS personalization background problem कैसे फिक्स करते हैं विंडो 10 के अंदर वो देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। जिस भी लैपटॉप या पीसी में ये प्रॉब्लम है उस लैपटॉप या पीसी के अंदर क्या कीजिएगा, यहाँ रन कमांड ओपन कर लीजिएगा, रन टाइप करके, या नहीं तो यहाँ स्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो भी सर्च में रन कर लीजिएगा। रन करके रन ओपन कर लीजिएगा। रन ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर क्या टाइप करना है, पावर सेल टाइप करना है, ठीक है। या तो सर्च बार में भी डायरेक्ट पावर सेल टाइप करके आप ओपन कर सकते हैं। पावर सेल टाइप करके ओके कीजिएगा। ओके करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। ये विंडो ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे मैं डिस्क्रिप्शन में एक कमांड लाइन डाल दूंगा, वहाँ से वो कमांड लाइन कॉपी करके आप यहाँ पे आके पेस्ट कर लीजिएगा, ठीक है। कॉपी करेंगे, डिस्क्रिप्शन में जाकर कमांड लाइन कॉपी कर लीजिएगा। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आके, ठीक है, एडिट पे जाके पेस्ट कर सकते हैं, या नहीं तो ये जो ब्लैंक कर्सर ब्लिंक कर रहा है इसके ऊपर आप, या यहाँ पे किसी भी विंडो, यहाँ विंडो के ऊपर यहाँ पे जो भी ब्लैंक स्पेस है इसके ऊपर आप राइट क्लिक करेंगे ना तो ऑटोमेटिक यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा, ठीक है। पेस्ट होने के बाद जो ये कमांड लाइन दिख रहा है यहीं डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको, वहाँ से कॉपी करके कंट्रोल सी कर लीजिएगा या तो राइट क्लिक करके कॉपी कर लीजिएगा। यहाँ आके आपको राइट क्लिक कर दीजिएगा यहाँ पे तो डायरेक्ट पेस्ट हो जाएगा, या नहीं तो यहाँ से राइट क्लिक करके भी आप यहाँ से पेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। पेस्ट करने के बाद आपको क्या करना है, इंटर दबाना है। इंटर दबाते ही आपको क्या करना है, वेट करना है। यहाँ पे सिंपली कुछ सेकंड वेट कीजिए, एक ऑटोमेटिक कमांड लाइन चलेगा, ठीक है। और चलिए हम कुछ सेकंड वेट करते हैं इसको कंप्लीट होने तक। आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल एक बार पेस्ट करने के बाद इंटर दबाने के बाद आपको जस्ट वेट करना है, ठीक है, जब तक ये हंड्रेड परसेंट कंप्लीट नहीं होता है। अभी भी चल रहा है, आप बंद मत कर दीजिएगा। अभी देख रहे हैं ऑटोमेटिक अभी बंद हो चुका है, ठीक है। अभी आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट इसको क्लोज कर देना है। यहाँ से क्लोज कर दीजिए, ठीक है, पावर सेल को क्लोज कर दीजिए। क्लोज करने के बाद आप चेक कर सकते हैं आपका जो प्रॉब्लम आ रहा था वो पीसी को एक बार रीस्टार्ट कर दीजिए और दोबारा चेक कीजिए। जो आपको MS setting display and MS personalization background problem का जो एरर आ रहा था वो फिक्स हो जाएगा, ठीक है। यही आज का हमारा टॉपिक था। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.